Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको tatting की एक और डिज़ाइन बता रही हूँ। हमने table cloth का जो सीरीज़ बनाया था उसमें सेंटर की डिज़ाइन बाकी रह गई थी, तो फ्रेंड्स ये आज मैं सेंटर की डिज़ाइन बना रही हूँ। देखिए ग्राफ इस तरह से है। अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो ये ट्रायंगल शेप में है। एक एक डिज़ाइन, एक एक मोटिव ट्रायंगल शेप में है। देखिए मैंने इसमें पेंसिल से ये इस तरह से निशान लगा दिया जिससे कि आपको डिज़ाइन पूरी समझ में आ जाए। ये देखिए इस तरह से एक मोटिव है, फिर दूसरा इसके साथ अटैच है। इस तरह से हमने 4 मोटिव को आपस में अटैच करके एक स्क्वायर का डिज़ाइन बनाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन यहाँ से स्टार्ट होती है। सबसे पहले हम ये छोटा वाला रिंग बनाएंगे। छोटा वाला रिंग बनाने के बाद ये सेमी सर्कल, then ये 4 पेटल्स का फ्लावर, सेमी सर्कल, फिर ये ring, semi circle, ring, semi circle, 4 petal का फ्लावर्स। फ्लावर बनाने के बाद ऊपर सेमी सर्कल, ये चेन बनाएंगे और फिर ये 3 पेटल का फ्लावर बना के चेन, 4 पेटल का flower, semi circle, ring, semi circle, ring, और इस तरह से हम अपना ये पूरा मोटिव यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। यहाँ कंप्लीट होने के बाद फिर हमें इस साइड आना है, तो इस सेमी सर्कल की हेल्प से हम इस मोटिव की तरफ जाएंगे और इस जैसे हमने पहला मोटिव कंप्लीट किया है वैसे ही हम अपना ये वाला भी मोटिव कंप्लीट करके आपस में इनको अटैच करेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए ब्लू थ्रेड ले लिया और मैंने इसको अपनी shuttle में भी भर लिया है। तो सबसे पहले एक छोटा रिंग बनाएंगे shuttle की हेल्प से, 4 7 double stitch, picot, 4 double stitch, picot और 7 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। गोले के धागे को फिंगर पर लपेटते हुए 5 डबल स्टिच बनाइए, पास में ले जाकर 5 डबल स्टिच।
5 double stitch, picot, 5 double stitch, picot और 5 डबल स्टिच करके ये सेमी सर्कल कंप्लीट कीजिए। थोड़ा सा टाइट कर दीजिए। ये देखिए इस तरह से हमारी ये सेमी सर्कल कंप्लीट हो गई। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। फ्लिप करने के बाद फिर से एक सेमी सर्कल एक रिंग बनाइएगा 7 4 7 का। तो shuttle के धागे से बनाइए 7 डबल स्टिच। पिछले सेमी सर्कल, पिछले वाला जो रिंग बनाया उसके साथ अटैच कर दीजिए। 4 डबल स्टिच, पिकॉट और 7 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए आप। फिर से हम अपने नीचे की चेन बनाएंगे shuttle की हेल्प से 6 डबल स्टिच बिल्कुल पास में ले जाकर। ये देखिए 6 डबल स्टिच, पिकॉट और अब बनाइए 12 डबल स्टिच। अब आपको डिजाइन शायद ज़्यादा नज़र आएगी वाइट पेपर पे। तो अब हम बना रहे हैं 12 डबल स्टिच।
12 डबल स्टिच हो गई है। डिज़ाइन को थोड़ा टाइट कर दीजिए। देखिए इस तरह से डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। shuttle के धागे से बनाइए एक रिंग। तो सबसे पहले 6 double stitch, picot, 5 double stitch, 6, 5, 5 और 6 का हमें रिंग बनाना है। 5 डबल स्टिच के बाद जो सबसे पहला सेमी सर्कल था 2 रिंग के साथ में, उसके साथ इसको अटैच कर दीजिए। Again 5 double stitch, picot, small picot. ये देखिए ये इस तरह से हमारा एक रिंग बन गया। इसी तरह से हमें 3 रिंग और बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 4 रिंग हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए और सेमी सर्कल बनाइए। तो सबसे पहले 12 डबल स्टिच, पिकॉट और 6 डबल स्टिच, पिकॉट और 6 डबल स्टिच करके ये सेमी सर्कल कंप्लीट कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से आ गया। अब डिज़ाइन को फिर से फ्लिप कीजिए। फ्लिप करने के बाद अब हमको फिर से एक रिंग बनाना है, सेम इस तरह का जैसे हमने ये स्टार्टिंग में बनाया था, इसी तरह से हमें यहाँ पे भी बनाना है। पास में ले जाके 7 डबल स्टिच, Picot, 4 double stitch, picot और 7 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। ये देखिए इस तरह से ये रिंग बन गया। अब सेमी सर्कल बनाएंगे 5 5 5 का। तो सबसे पहले 5 डबल स्टिच, हमने जो ये फ्लावर बनाया था उसके इस पिकॉट के साथ इसको अटैच कर दीजिए। 5 double stitch, picot, again 5 double stitch. ये सेमी सर्कल कंप्लीट हो गया। अब डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। 7 4 7 का एक रिंग इसके साथ अटैच करते हो और बनाइए, जैसे कि ये दो अटैच किए हमने रिंग। ये देखिए हमारा सेकंड रिंग भी कंप्लीट हो गया है। अब डिज़ाइन को फिर से फ्लिप करेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। तो गोले के धागे को फिंगर पर लपेटिए, 6 और 12 की एक चेन बनाइए। पहले 6 डबल स्टिच, पिकॉट और 12 डबल स्टिच बिल्कुल पास में ले जाके पिकॉट, स्मॉल पिकॉट बनाइएगा और 12 डबल स्टिच। थोड़ा सा टाइट कर दीजिए, डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए।
6 5 5 6 का एक रिंग और बनाइए। तो सबसे पहले 6 डबल स्टिच shuttle के धागे से इसी चेन के साथ मिला के पिकॉट, 5 डबल स्टिच। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे जो हमने ये वाला अपना सेमी सर्कल बनाया था 2 रिंग के साथ वाला, इसके साथ अटैच कर देंगे। Again 5 double stitch, picot, small picot बनाइएगा और 6 डबल स्टिच। ये देखिए, ये इस तरह से हमारा एक रिंग बन गया है। इसी तरह से हमें 3 रिंग और बनाने, यानी कि 4 पेटल का 4 रिंग का एक फ्लावर यहाँ पे बनाया, इसी तरह 4 रिंग का एक फ्लावर इधर भी बनेगा। तो डिज़ाइन को सीधा रखते हुए फिर से बनाइए एक रिंग और 6 5 5 6 का, 6 डबल स्टिच। पहले वाले रिंग के पिकॉट से इसको अटैच कर दीजिए, 5 डबल स्टिच। अब हम इसे जो हमने सबसे पहले 4 रिंग का ये फ्लावर बनाया था उसके इस वाले सेकंड लीफ को सेकंड लीफ के साथ अटैच कर देंगे। Again 5 double stitch, स्मॉल पिकॉट और 6 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, अब इसी तरह से 2 रिंग और कंप्लीट कीजिए। जैसे हमने ये 2 बनाए थे वैसे 2 और बनाइए आपस में अटैच करके। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा 3 रिंग का ये फ्लावर भी कंप्लीट हो गया। अब डिज़ाइन को फ्लिप करके हमें एक चेन बनानी है इस तरह से। टाइट कर दीजिए। ये 16 डबल स्टिच की एक चेन बन गई। चेन बनने के बाद अब हमको बनाने हैं 3 रिंग का फ्लावर। ये 7 डबल स्टिच पास में ले जाकर 7 डबल स्टिच कंप्लीट हो गया है। अब हम पिछले रिंग के पिकॉट से इसको अटैच कर देंगे।
No sir, no sir. Sir वहीं पे
10 डबल स्टिच,
नहीं सर, वो मैं छोटा वाला तो करेगी, उसको ध्यान पड़ा ये नहीं आता है।
स्मॉल पिकॉट और 3 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। सेकेंड रिंग बनाइए। सबसे पहले 3 डबल स्टिच,
Yes sir.
पिछले रिंग के पिकॉट से अटैच कर दीजिए इसको।
Yes sir.
Yes, sir. Yes, sir.
7 double stitch,
Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir.
picot,
Yes, sir.
5 double stitch,
Okay, sir. Okay, sir. Yes, sir.
picot, 7 double stitch,
Yes, sir. Yes, sir.
small picot और 3 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। अब फ्रेंड्स फिर से थर्ड रिंग बनाएंगे हम। थर्ड रिंग के लिए सबसे पहले 3 double stitch, 3 double stitch, 10 double stitch और लास्ट में 7 डबल स्टिच करके ये रिंग हमने थर्ड वाला भी कंप्लीट कर दिया, जैसे कि हमने फर्स्ट वाला कंप्लीट किया था।
Sir,
ये हमारा 3 रिंग का ये फ्लावर कंप्लीट हो गया। अब डिज़ाइन को फिर से फ्लिप कीजिए। फ्लिप करने के बाद 16 डबल स्टिच की चेन बनाइए फिर से, जैसे हम पहले बना चुके हैं। थोड़ा सा टाइट कर दीजिए, डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। फ्लिप करने के बाद ये देखिए हमारा आधा मोटिव कंप्लीट हो गया है ट्रायंगल का। जितना हमने ये आधा इस साइड बनाया है उतना सेम हमको इस साइड भी बनाना है। तो सबसे पहले हम ये 4 पेटल्स का फ्लावर बनाते हैं। 6, 5, 5 और 6 का ये रिंग बनाइए जैसे हमने पहले बनाया रखा है। Picot, 5 double stitch.
So we have to give one time, two times.
अब इस वाले रिंग से अटैच कर दीजिए इसको।
Only one time.
फिर से 5 डबल स्टिच,
No sir, no sir. Yes sir, मैं yes.
Small picot और 6 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। अब फ्रेंड्स इसी तरह आप 4 रिंग 1 बना चुके हैं, हम 3 रिंग और कंप्लीट कीजिए इसके साथ ही। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये 4 रिंग का फ्लावर भी कंप्लीट हो गया है। अब हम डिज़ाइन को फ्लिप करेंगे। फ्लिप करने के बाद हमें नीचे का सेमी सर्कल बनाना है, जैसे कि हम पहले बना चुके थे 6 और 12 डबल स्टिच का। तो अभी हम सबसे पहले बनाएंगे 12 डबल स्टिच। टाइट कर दीजिए। ये 12 डबल स्टिच के बाद हमने जो पिछला सेमी सर्कल बनाया था ये वाला, इसके पिकॉट से इसको अटैच कर देंगे। अब बनाइए 6 डबल स्टिच, टाइट कर दीजिए। ये देखिए, ये हमारी डिज़ाइन इस तरह से आ गई। ये इसको बनाने के बाद अब हम फिर से ये 2 रिंग और ये चेन बनाएंगे। जैसे ये बन के आया हमारा, वैसे हमें भी यहाँ पे ऐसे बनाना है। तो 4 रिंग का यहाँ पे एक क्लस्टर तैयार हो जाएगा। तो डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए, गोले के धागे को खोलिए और 7 4 7 का एक रिंग बनाइए इस वाले रिंग से अटैच करते हुए। ये देखिए, ये यहाँ से अटैच हो गया है। अब हम डिज़ाइन को फ्लिप करके अपनी सेमी सर्कल को कंप्लीट करेंगे। 5 डबल स्टिच, 5 5 5 का ये सेमी सर्कल कंप्लीट होगा। 5 डबल स्टिच, इस वाले फ्लावर के पिकॉट से इसको अटैच कर दीजिए। अगेन 5 डबल स्टिच, पिकॉट और 5 डबल स्टिच करके ये सेमी सर्कल कंप्लीट कीजिए। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए और फिर से हम अपना 7 4 7 का एक रिंग बनाएंगे और इस पिकॉट के साथ उसको अटैच करेंगे। तो इस तरह से हमारा 4 रिंग का यहाँ पे एक क्लस्टर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारा पूरा एक यहाँ पे क्लस्टर तैयार हो गया 4 रिंग का। अब बनाइए, अब हमको फिर से ये वाली चेन बनानी है 6 डबल स्टिच और 12 डबल स्टिच की। तो पहले 6 डबल स्टिच, फिर पिकॉट और 12 डबल स्टिच की चेन बनाइए। ये देखिए 6 और 12 डबल स्टिच का ये सेमी सर्कल कंप्लीट हो गया हमारा। इस सेमी सर्कल को कंप्लीट करने के बाद जैसे हमने यहाँ पे 4 रिंग का ये फ्लावर बनाया था, उसी तरह हमें भी यहाँ 4 रिंग का फ्लावर बनाना है। इसकी पहली जो रिंग होगी वो इसके साथ अटैच होगी, दूसरी रिंग हमारी इस वाले फ्लावर के पिकॉट सेकेंड लीफ के सेकेंड पिकॉट से अटैच होगी, ये इस पिकॉट से अटैच होगी। तो चलिए आप इसको भी कंप्लीट कीजिए फ्रेंड्स। तो ये वाला जो फ्लावर बनेगा वो 6 5 5 और 6 से बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सेमी सर्कल कंप्लीट करने के बाद 7 4 7 का एक रिंग हमने ये बना लिया। इस तरह से हमारा ये एक मोटिफ पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम डिज़ाइन को टर्न करेंगे इस तरह से और हम इस साइड का ट्रायंगल बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मोटिव यहाँ तक कंप्लीट होता है। नीचे रख के बताती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से हमारा ये एक साइड का मोटिव कंप्लीट हुआ। इधर का जो हमने रिंग बनाया है वो हमारे इस साइड के ट्रायंगल का रिंग है। तो आप सेमी सर्कल बनाइए, गोले के धागे को फिंगर पर लपेटते हुए 6 डबल स्टिच, पिकॉट और 12 डबल स्टिच कर दीजिए। टाइट करने के बाद अब हमें 4 पेटल का फ्लावर फिर से बनाना होगा, जैसे कि हम ये वाला बना रहे थे। तो सबसे पहले पहली रिंग बनाइए उसकी 6 5 5 6 की, 6 double stitch, picot, 5 double stitch. इस वाले सेमी सर्कल के पिकॉट के साथ इसको अटैच कर दीजिए। Again 5 double stitch, picot, small picot और 6 डबल स्टिच करके रिंग कंप्लीट कीजिए। सेकेंड रिंग बनाया, 6 डबल स्टिच अटैच कीजिए, 5 डबल स्टिच, सेकेंड रिंग को पिछले जो हमने मोटिव कंप्लीट किया था उसके फ्लावर के पिकॉट से अटैच करेंगे। Again 5 double stitch, small picot और 6 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। ये देखिए हमारा सेकेंड रिंग भी अटैच हो गया। अब हम अपना थर्ड और फोर्थ रिंग भी सेम इसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, 4 रिंग का ये फ्लावर कंप्लीट हो गया और हमने ये सेमी सर्कल भी कंप्लीट कर ली। पिकॉट और 6 डबल स्टिच की ये सेमी सर्कल कंप्लीट कर दी कीजिए। सेमी सर्कल कंप्लीट हो गई। अब हम फिर से डिज़ाइन को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। अब ये सर्कल बनाइए, 2 रिंग के बाद ये सेमी सर्कल, then ये चेन, फिर ये फ्लावर और फिर ये डिज़ाइन यहाँ ऊपर तक लेकर आइए। यहाँ पर मैच जुड़ेगी ये डिज़ाइन। तो सबसे पहले हमने ये फ्लावर बनाया था, अब हम ये रिंग बनाएंगे 747 वाला। तो shuttle के धागे से बनाइए 747 का रिंग। ये देखिए 747 का रिंग बन गया है, उसको टर्न किया। अब हम बनाएंगे पीछे की सेमी सर्कल 5 वाली, 5 5 5। तो सबसे पहले 5 डबल स्टिच फ्लावर के इस वाले पिकॉट से इसको अटैच कर दीजिए। अगेन 5 डबल स्टिच, पिकॉट और 5 डबल स्टिच करके ये सेमी सर्कल भी कंप्लीट कीजिए। ये सेमी सर्कल भी कंप्लीट हो गया। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए और फिर से 747 का ए रिंग बनाते हुए इसके साथ अटैच कीजिए। फ्रेंड्स ये सारी डिज़ाइन हम बना चुके हैं पिछले मोटिव में, इसलिए ये देखिए फ्रेंड्स हमने ये भी रिंग बना लिया है। अब ये डिज़ाइन मैं नीचे रख के आपको दिखा रही हूँ कि ये किस तरह से जा रही है ऊपर। देखिए अभी हमने ये वाला रिंग बनाया है, ये दोनों वाला ये रिंग बना के हमने ये सेमी सर्कल बनाया है। अब ये डिज़ाइन हमारे ऊपर की तरफ जाकर ये 4 पेटल का एक फ्लावर और बनाएगी जो कि हमारी यहाँ पर अटैच होगी। चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के बाद पहले सेमी सर्कल बनाइए, 6 डबल स्टिच, पिकॉट और 12 डबल स्टिच का एक सेमी सर्कल टाइट कर दीजिए। सेमी सर्कल कंप्लीट हो गई है। अब हम फ्लावर बनाएंगे इसके साथ में। 6 5 5 6 का पहला रिंग कंप्लीट कीजिए। 6 5 करने के बाद हमने इस वाले सेमी सर्कल के साथ इसको अटैच किया।
Again 6 double stitch picot और 5 डबल स्टिच पिकॉट और 6 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। सेकंड वाला रिंग हमारे इस वाले फ्लावर के पिकॉट से अटैच कर दीजिए। फर्स्ट रिंग हमने 2 रिंग के सेमी सर्कल के साथ अटैच किया था। सेकंड रिंग को हम सेकंड इस फ्लावर के सेकंड पिकॉट से अटैच करेंगे, जैसे कि हम पहले 2 फ्लावर में करते आ रहे थे। थर्ड वाला रिंग हम पिछले मोटिफ के इस वाले पिकॉट से अटैच करेंगे। ये देखिए जो हमारा टॉप का फ्लावर है 3 पेटल्स का, इसके इस साइड वाले फ्लावर के साथ में हम इसको अटैच करेंगे। अब बनाइए 5 डबल स्टिच, स्मॉल पिकॉट और 6 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा थर्ड रिंग भी इसका कंप्लीट हो गया। ये इधर अटैच हुआ, थर्ड वाला हमारे इस वाले फ्लावर के साथ अटैच हुआ। और अब हम अपना फोर्थ फ्लावर बनाएंगे। फोर्थ फ्लावर सिंपल जैसे नॉर्मल है वैसे बनाइए, क्योंकि वो किसी के साथ भी अटैच नहीं होगा। तो पहले 6 5 5 6। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे 4 पेटल्स का ये कंप्लीट हो गया फ्लावर। अब डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए और इसका फिर से चेन बनाइए। तो इसकी चेन बनेगी 16 डबल स्टिच की। ये फ्रेंड्स, ये हमारा 16 डबल स्टिच हो चुके हैं। अब ये डिज़ाइन हमारी इस तरह से आ गई। अब हम टॉप पे पहुंच चुके हैं। अब हमें ये वाला 3 पेटल्स का फ्लावर ऊपर बनाना है। 7 डबल स्टिच को करने के बाद इस वाले फ्लावर से इसको अटैच कर दीजिए पिकॉट से। अब बनाइए 10 डबल स्टिच, पिकॉट और 3 डबल स्टिच करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, पहला रिंग कंप्लीट हुआ। दूसरे रिंग को 3 डबल स्टिच करके इसके साथ अटैच किया हमने पहले वाले रिंग के साथ में। अब बनाइए 7 डबल स्टिच। 7 डबल स्टिच के बाद हमें इस वाले जो हमने पहला मोटिफ बनाया था उसके ऊपर वाले सबसे टॉप वाले रिंग के साथ में इसको अटैच करना है। 5 double stitch, 7 double stitch और 3 डबल स्टिच करके ये कंप्लीट कीजिए रिंग। ये देखिए हमारा दूसरा रिंग भी आपस में अटैच हो गया है। ये डिज़ाइन हमारी इस तरह से आ गई। अब हम अपना थर्ड रिंग बनाएंगे। तो सबसे पहले 3 डबल स्टिच और इसको अटैच कीजिए, then 10 और 7 करके ये रिंग कंप्लीट कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये 3 पेटल्स का फ्लावर्स कंप्लीट हो गया है। अब डिज़ाइन को फ्लिप करके फिर से 16 डबल स्टिच की चेन बनाइए।
फ्रेंड्स देखिए अब हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। अब हमें ये 4 पेटल्स का फ्लावर फिर से कंप्लीट करना होगा। जैसे हमने इस साइड बनाया था वैसे आप इस साइड भी बनाइए। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा ये 4 पेटल्स का फ्लावर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके सेमी सर्कल बनाएंगे। तो सबसे पहले 12 डबल स्टिच और उसके बाद 6 डबल स्टिच का नीचे का चेन बनाएंगे। 12 डबल स्टिच। अब हमने जो पिछला वाला रिंग बनाया था उसके सेमी सर्कल के साथ में इसको अटैच कर देंगे, यानी कि ये जो फ्लावर बनाया था ये देखिए इस तरह से डिजाइन है, इसके इस पिकॉट के साथ इसको अटैच कर दीजिए। अब बनाइए 6 डबल स्टिच, डिज़ाइन को टाइट कर दीजिए। ये सेमी सर्कल कंप्लीट हो गया। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। ये देखिए हमारा ये दोनों आमने सामने के ये फ्लावर कंप्लीट हो गए हैं। रिंग बनानी है और ये सेमी सर्कल then ये रिंग, इसको कंप्लीट कीजिए। तो सबसे पहले 7 4 7 का एक रिंग बनाइए। रिंग के बाद सेमी सर्कल, then फिर एक छोटा रिंग, इस तरह से अपनी ये डिज़ाइन कंप्लीट कीजिए। 7 7 7 4 7 का एक रिंग हमें और बनाना है, जिससे कि हमारी 4 रिंग का एक क्लस्टर बन जाए। 3 बन चुके हैं, हमें 4th number का और बनाना है। अब हम फिर से सेमी सर्कल बनाएंगे। डिज़ाइन को फ्लिप कीजिए। सबसे पहले 6 डबल स्टिच, पिकॉट और 12 डबल स्टिच का एक सेमी सर्कल। एक बार मैं आपको ग्राफ दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए हमने अभी ये वाला मोटिव एक कंप्लीट पहले किया था और हम अपना ये वाला मोटिव अभी कंप्लीट कर रहे हैं। तो अभी हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। ये हमने 4 रिंग का क्लस्टर बनाया है और अब हम इधर ये वाली रिंग बना रहे हैं 6 और 12 की। उसके बाद ये 4 रिंग का फ्लावर बनाएंगे। Then अपना लास्ट में हम ये रिंग और दूसरे मोटिव का इधर का रिंग ये कंप्लीट करके अपनी ये भी मोटिव कंप्लीट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स हम लास्ट में आ गए हैं और हमारा ये लास्ट का ये 2 रिंग भी बन गए। नीचे रख के दिखाती हूँ आपको। इस तरह से ये हमारा 2 मोटिव कंप्लीट हो गया, एक बड़ा ट्रायंगल बन गया है। ये हमारा टॉप का एरिया है। 3 पेटल्स के फ्लावर ये आपस में जुड़ गए हैं। इसी तरह हम अपना थर्ड ट्रायंगल भी यहाँ पर ऐसे जोड़ेंगे और then यहाँ पर हम अपना 4 ट्रायंगल जोड़ेंगे। तो इस तरह से हमारा पूरा एक स्क्वायर डिज़ाइन बन जाएगा। तो I hope friends कि आपको ये डिज़ाइन अच्छे से समझ में आई होगी। फ्रेंड्स आप अपना आगे का भी ये ट्रायंगल थर्ड और फोर्थ भी कंप्लीट कीजिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी इस तरह से आधी डिज़ाइन बन गई है और आधी हमको अभी और बनानी है। तो I hope friends कि आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको डिज़ाइन समझ में आई और पसंद भी आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, जिससे मैं आपके लिए और भी प्यारी प्यारी डिज़ाइन लेकर आऊँ। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you.